करंट सिनेरियो के ऊपर।
के ऊपर। आइए sir, most welcome.
आइए sir, most welcome.
Host started recording.
Thank you thank you thank you so much. Sorry, आप सभी लोगों को माफ़ी माफ़ी मांगना चाहूँगा आप सभी फाउंडिंग मेंबर्स से, ONPASSIVE से, क्योंकि एक्चुअल में मैं ना ट्रैफिक में फंस गया था और जल्दी जल्दी करते करते अभी एक घंटा फिर लेट हो गया मैं। बट एनी how webinar काफ़ी अच्छा चल रहा था, मैंने देखा काफ़ी सारे फाउंडिंग मेंबर्स शेयरिंग कर रहे थे। और एक्चुअल में देखा जाए तो ये तो होता ही रहता है, कभी हम मंच पे कई बार ऐसा हुआ है कि लेट आया हूँ, लेकिन एक्चुअल में यहाँ पे जितने भी फाउंडिंग मेंबर्स हैं, होस्ट हैं, वो यकीनन इंतज़ार करते हैं, ये बड़ा अच्छा लगता है। तो यहाँ पे जितने भी को होस्ट हैं, होस्ट हैं हमारे, मैं सभी लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने यकीनन मंच को देखा है और बहुत ही अच्छा मंच है मुझे लगता है एक्टिव स्टार इंडिया का, क्योंकि आ, मैंने इसको लगभग धीरे धीरे करके लगभग यहाँ पे थर्टी वीक्स हो चुके हैं, तीस हफ्ते हो चुके हैं लगातार इस वीक्स में, इस हफ्तों में मैं आता जाता हूँ और कहीं ना कहीं यहाँ पे प्रेजेंटेशन भी देता हूँ जो एक्चुअल में आ, मुझे पता है यहाँ के ONPASSIVE के बारे में और आप सभी लोग सुनते भी हो। तो एनी how ये तो खैर एक बात हुई जो कि आप सभी लोगों से मैंने शेयर की। तो यहाँ पे हम बात करते हैं करंट सिनेरियो के बारे में, जो कि हम सभी लोग जानते हैं कि अभी आज की डेट में परसों यानी कि 11 मार्च को अमूमन काफ़ी सारे फाउंडिंग मेंबर्स का पैकेज एंड होने वाला है फिर से। तो करंट सिनेरियो की अगर हम बात करें तो मार्टी डिगार्मो सर के लाइव में उन्होंने बोला है कि ये जो एनी टाइम जो हम न्यू ओ कनेक्ट का जो इंतज़ार कर रहे हैं, तो वहाँ पे हम बैक ऑफिस को उसको देखते रहें वहाँ पे एक्चुअल में, क्योंकि बैक ऑफिस ही हमारा सबसे बड़ा लीडर है और सबसे अगर अच्छी इन्फॉर्मेशन, अगर वहाँ से सबसे रियल इन्फॉर्मेशन मिलती है कंपनी की तो वो बैक ऑफिस है। अदरवाइज वहाँ पे आप देखें कि क्या हो रहा है। एंड एनी टाइम उन्होंने बोला है कि ओ कनेक्ट हमारा लाइव हो सकता है। और जब पिछला वेबिनार मिस्टर सीईओ का हुआ था तो उन्होंने भी यही बोला था कि आप बैक ऑफिस पर एंड सब कुछ ठीक रहा तो कहीं ना कहीं यहाँ पे हम इस पर आगे बात करेंगे, आगे जो चीज़ें होंगी। तो पिछले अगर 360 की बात की जाए तो मिस्टर सीईओ नहीं आ पाए थे, तो पुराना वही रिकैप एंड वही चीज़ें प्रेजेंट की थी मार्टी डिगार्मो सर ने, रेड हेडफन सर ने, एंड वही चीज़ें हम सब लोग जानते हैं कि जो भी वीकली अपडेट्स होती हैं, जो भी हम सब लोग देखते हैं वहाँ पे 360 में होते हैं। एंड नेक्स्ट जो भी चीज़ें होने वाली हैं डेफिनेटली हमें उसको एक्सेप्ट करना है, क्योंकि अभी आज एक पोस्टर हम सब लोगों ने देखा होगा, एक फ़ोटो देखा होगा जो कि मिस्टर नवीन जी टी हब में मौजूद थे। और टी हब एक्चुअल में देखा जाए तो एक वहाँ पे सॉफ्टवेयर नेटवर्किंग एक कंपनी है जो कि बहुत बड़ी कंपनी है। और वहाँ पे आ, हमारे जो आ, नवीन जी हैं, मिस्टर नवीन जी, जो एक्चुअल में ओ कनेक्ट को हैंडल कर रहे हैं।
तो मतलब एक ग्रीन साइन है हमारे लिए, ग्रीन टिक है ये कि o connect is ready और पूरी तरह से वो रेडी है। और मिस्टर नवीन जी को मिस्टर सीईओ ने बोला था कि अब जब भी नेक्स्ट होगा तो हम उनको लेके आएंगे, तो हो सकता है कुछ ग्रीन साइन हमें मिलने को है और बहुत जल्दी गुड न्यूज़ आने वाली है। इसीलिए बैक ऑफिस पे बने रहें, अब कुछ ना कुछ बहुत जल्दी होने वाला है, पॉपअप आने वाला है, हो सकता है न्यू रिलीज होने वाली है। और हम सभी फाउंडिंग मेंबर जानते हैं कि जब न्यू रिलीज होगी तो एक्चुअल में हमें न्यू पैकेजेस एंड उससे पहले हमें जो ट्रैफिक वगैरह हम सब लोग देखते हैं वो सब हमें देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे अमूमन सिनेरियो यही चल रहा है कि ONPASSIve आगे बढ़ रहा है और वर्ल्ड वर्ल्ड पुलिस समिट की अगर बात की जाए तो वहाँ पे भी ONPASSIve को एक बहुत ही बेहतर तरीके से प्रेजेंट किया गया दुनिया के सामने। वहाँ पे अगर देखा जाए तो बहुत सारी टेक्नोलॉजीज, बहुत सारी टेक्नोलॉजी को प्रेजेंट किया दुबई पुलिस ने पूरी दुनिया के सामने, पूरी दुनिया की पुलिस को, जो कि हम सब लोग देखे भी हैं। और हमारा एक शॉर्ट वीडियो भी आया था जो कि ओ मीडिया ने शेयर किया था, वो भी वो भी सभी फाउंडिंग मेंबर्स ने शेयर किया अपने अपने ग्रुप्स में। तो वो भी एक्साइटमेंट का एक घड़ी, घड़ी थी, क्योंकि अगर एक्चुअल में देखा जाए तो ये वर्ल्ड पुलिस समिट हमारे लिए काफ़ी सक्सेसफुल रहा। और यहाँ पे हमारे मोहम्मद कमाल सर और डॉक्टर सुजैन मैम वहाँ पे हम हमें देखने को मिली, जो कि ONPASSIve को वो रिप्रेजेंट कर रहे थे पूरी दुनिया के सामने, जो कि एक बहुत बड़ी चीज़ है हमारे लिए, क्योंकि ONPASSIve हम जितना सोच रहे हैं उससे कई गुना ज़्यादा बड़ा है। और ONPASSIve के सीईओ जब बोलते हैं ना कि ONPASSIve में अगर आप एक परसेंट भी इसकी जानकारी रखते हो तो डेफिनेटली आप इसमें बने रहो, क्योंकि बहुत कुछ हो रहा है बैक एंड पे, बहुत सारी प्लानिंग हो रही है। और अगर देखा जाए तो जो चीज़ें हमें कल मिलने वाली हैं उसकी प्लानिंग एक्चुअल में आज हो रही है। जो चीज़ें कल मिस्टर सीईओ हमें बताने वाले हैं कि हमने ये किया है, तो उसकी प्लानिंग आज हो रही है। हो सकता है कुछ ऐसा आज हो रहा हो, कुछ ऐसा आज प्लानिंग कर रहे हो, कुछ ऐसा टाई पार्टनरशिप हो रही हो जिसकी हमें कहीं ना कहीं आने वाले कुछ दिनों के अंदर वो चीजें पता चले, तो उसकी प्लानिंग आज चल रही। तो ONPASSIve 24/7 कुछ ना कुछ कर रहा है। ONPASSIve की ग्रोथ अगर पिछले पांच सालों में देखी जाए तो वो बहुत ऊपर गई है, नीचे नहीं कभी गई है, हमेशा ऊपर गई है। चाहे हमारा वो बुर्ज खलीफा से एड को लेकर के, चाहे हमारा दुबई मॉल में एडवर्टीजमेंट एंड ONPASSIve स्टेशन, चाहे हमारा इजिप्ट का ऑफिस हो, अबू धाबी का ऑफिस हो, चाहे हमारा बुर्ज खलीफा का ऑफिस हो, कहीं ना कहीं हमने बहुत बड़े अचीवमेंट किए हैं। और जब हम एक ONPASSIve जैसी कंपनी यानी कि IT company में जब हम काम कर रहे हैं तो ये अचीवमेंट हमारे लिए छोटे नहीं है, क्योंकि मार्केट में एक्चुअल में हम न्यू हैं। तो अभी आज की डेट में जब वहां पे वर्ल्ड पुलिस समिट में जब वहां पे वो प्रेजेंट किया गया ONPASSIve, वहां पे बताया गया लोगों को कि यस ये ONPASSIve है एंड यहाँ पे ये चीजें हो रही हैं, तो ये हमारे लिए कितनी बड़ी बात है। तो मिस्टर सीईओ हमारे लिए जो वादे किए हैं डेफिनेटली वो जरूर पूरे होने वाले हैं, हमें देख के ऐसा लगता है। तो इसीलिए सारे ही फाउंडिंग मेंबर्स एक्चुअल में जो भी सोच रहे हैं उसके लिए एक अलग चीजें ये है, उनके लिए ये बहुत अलग चीजें हो रही हैं, क्योंकि हमने तो पहले ऐसा कभी नहीं देखा।
कि जहां पे नो डाउट कि हमने बहुत अलग-अलग लेवल के काम किए हैं, हमने नेटवर्क मार्केटिंग भी की है, हमने डिजिटल मार्केटिंग भी की है, हमने एफिलिएट मार्केटिंग भी की है। बहुत सारे लोग अलग-अलग प्रोफेशन से होंगे, गवर्नमेंट जॉब कर रहे होंगे, बिजनेस कर रहे होंगे, बड़े लेवल का बिजनेस कर रहे होंगे, सेल्फ मेड बिजनेस कर रहे होंगे, लेकिन हमने एक कंपनी को रन होते अभी तक नहीं देखा, एक कंपनी को चलाते हुए या सुधरते हुए या ऊपर जाते हुए नहीं देखा। तो हम देख तो रहे हैं ONPASSIve को, और जो लोग, जो भी फाउंडिंग मेंबर्स इसको देख रहे हैं, देन वो विजुअलाइज कर रहे हैं आने वाले समय को कि ONPASSIve जब आज स्टार्टअप के समय इतना बड़ा विजन लेकर के वो चल सकते हैं मिस्टर सीईओ या फिर हमारे फाउंडिंग मेंबर्स जो भी हैं, तो आने वाले कुछ महीनों के बाद, कुछ सालों के बाद क्या होने वाला है। तो यही चीजें हैं कि आज जो हम सोच रहे हैं उसका परिणाम हमें कल मिलने वाला है। जो आज मिस्टर सीईओ कर रहे हैं उसका परिणाम हमें कल मिलने वाला है, या फिर जो कल मिस्टर सीईओ ने किया है उसका परिणाम हमें आज मिल रहा है। आज दुबई पुलिस से जो पार्टनरशिप उन्होंने जो की थी उसका परिणाम हमें वर्ल्ड पुलिस समिट से हमें मिला है। चाहे वो कोई भी पार्टनरशिप हो, अभी तो तकदीर अवार्ड से पार्टनरशिप हमारी है, अभी हमारी कहीं ना कहीं बहुत सारी कंपनियों से, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन से, बहुत सारी संस्थाओं से, बहुत सारी कंपनी से हमारी टाई अप्स हैं, पार्टनरशिप है, ऑर्गेनाइजेशन से पार्टनरशिप है। तो परिणाम आज मिल रहा है क्योंकि ये पीछे बैक एंड पे किया हुआ काम है। जब बैक एंड पे कुछ ऐसा काम होता है जहां पे हम कहीं ना कहीं देखते हैं कि एक छोटी चीज है लेकिन डेफिनेटली वो आगे चल के बहुत बड़ी बन जाती है। और ऐसे ही आज हम लोगों को देखने को मिल रहा है कि आज जो काम हो रहे हैं, आज जो भी ONPASSIve में हो रहा है, शायद हमें नहीं पता है, लेकिन उसका परिणाम, उसका रिजल्ट हमें आने वाले चंद दिनों के अंदर, कुछ महीनों के बाद हमें मिल, दे, देखने को जरूर मिलता है, क्योंकि हम सब लोग जानते हैं। और जब हम ओ मीडिया की वेबसाइट पर जाते हैं तो वहां पे हमें देखने को मिलते हैं कि जितनी सारी पार्टनरशिप्स हमारी हैं, जितनी सारी हमारी कोलेबोरेशंस हैं, वो सब हमें देखने को मिलती है वहां पे, चाहे वो तकदीर अवार्ड हो, चाहे वो हमारा कोका कोला अरेना से हो, चाहे वो किसी से भी हो, दुबई पुलिस से हो। तो ये चंद दिनों की बात नहीं है, ये एफर्ट्स हैं हम सभी फाउंडिंग मेंबर्स के, ये एफर्ट्स हैं मिस्टर सीईओ के, ये एफर्ट्स हैं हमारी टेक टीम के, ये हमारे सब ऑनपेसियंस के एफर्ट्स हैं। बोलते हैं कि टेक्नोलॉजी इज द फ्यूचर, और ये बात सही है। अगर ONPASSIve में यकीनन हमने यहाँ पे कुछ अच्छी चीजें देखी हैं तो एक चीज देखी है कि हम टेक्नोलॉजी को बहुत अच्छे से सीख रहे हैं, और टेक्नोलॉजी एक फ्यूचर है हमारे आने वाले कल का।
जिसको टेक्नोलॉजी को हम कभी खत्म नहीं कर सकते, क्योंकि आज अगर कोई टेक्नोलॉजी आज अगर राज कर रही है तो डेफिनेटली वो हमेशा अपने स्तर को बढ़ाने के लिए काम करती है। उसके डेवलपर्स, उसके जो भी हैंडल होते हैं वो अपने बढ़ाने के लिए काम करते हैं। और ये बात सच भी है, चाहे कोई भी हो, चाहे ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी हो, चाहे थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी हो, चाहे वो हमारी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी हो। और आज सबसे एडवांस टेक्नोलॉजी पे हम वर्क कर रहे हैं। और हम सभी फाउंडिंग मेंबर्स जानते भी हैं कि आज जिस हम o connect को यूज कर रहे हैं वो बहुत सारे प्लेटफॉर्म से जो अदर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टूल हैं उससे कई गुना ज्यादा बेटर है, कई गुना ज्यादा बेहतर है ये। लेकिन फिर भी हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी पे यहाँ पे कई सारे फीचर्स लाने वाले हैं। एक यहाँ पे मैंने आर्टिकल पढ़ा था जो कि I think news channel का नाम नहीं मुझे पता है, उसमें लिखा हुआ था कि एआई आने वाले चंद सालों के अंदर, चंद सालों का मतलब दो चार पांच साल के अंदर, एआई आने वाले चंद सालों के अंदर 5G technology से इतनी तेजी से रफ्तार पकड़ने वाला है कि यहां पे जितने भी सारे इंटरनेट यूजर हैं, जितने भी, अमूमन हम तो यूज कर रहे हैं, हम तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी को समझ रहे हैं कि ये हमारा फ्यूचर है, एक रोबोटिक टेक्नोलॉजी है। लेकिन एक्चुअली में यहाँ के जो एक्सटर्नल लोग हैं, इंटरनल छोड़ दो, जो ONPASSIve से बाहर लोग हैं, ये भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी को समझ रहे हैं। क्योंकि यूएसए, कनाडा जैसे देशों में जो डेवलप्ड कंट्री हैं, वहां पे एआई की अभी पढ़ाई चालू हो चुकी है, वहां पे एक सब्जेक्ट रख दिया गया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी। तो जिस चीज की आज हम कल्पना कर रहे हैं कि भाई ये इमेजिन कर रहे हैं हम, तो वो चीज कहीं ना कहीं जो डेवलप्ड कंट्री है, सपोज करें कि हम जापान की बात करते हैं जहां पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सबसे ज्यादा यूज किया जाता है, हम दुबई की बात करते हैं, आज दुबई के अंदर ONPASSIve कितनी रफ्तार से आगे बढ़ रही है। आज, आज देखा जाए यूएई के अंदर या फिर गल्फ के अंदर जितना भी खाड़ी देश हमारे हैं, उसके उनमें कहीं ना कहीं ONPASSIve ने कितनी अच्छी अपनी पैठ बनाई है। ये समझने वाली बात है कि एआई हमारे लिए कितना बड़ा एक वरदान बन के आने वाला है। जहां पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात होती है तो हम कहीं ना कहीं चैट जीपीटी को नहीं भूल सकते हैं। यकीनन अगर सोरा एआई की हम बात करें तो अभी एक ओपन एआई ने एक रील वायरल की है, ठीक है, वो बहुत वायरल हो रही है, थोड़ा समझने वाली बात है। तो वो रील में क्या है कि ओपन एआई यानी कि सोरा ओपन एआई का प्रोडक्ट है, ठीक है, सोरा एक एडवांस एआई टेक्नोलॉजी है, सोरा उनका एक प्रोडक्ट का नाम है। एक चैट जीपीटी एक, एक वर्जन है, सपोज करें कि आज आप जो वर्जन यूज कर रहे हो ये वन है जो o connect का, एंड 2.0 वर्जन जो है ना वो हमारा o connect का आने वाला है। तो chat GPT is the first version open AI का जो कि चैट जीपीटी है, एंड सोरा सेकेंड वर्जन जो कि सोरा ने एक, एक रील अभी सोरा की एक वायरल हुई है जो कि उसमें बताया गया है कि वो ऑटो जनरेट किस तरीके से करते हैं ह्यूमंस को, कि आने वाले समय के बाद में क्या होने वाला है, आने वाले सौ साल के बाद में क्या होने वाला है। तो एक्सपेक्टेशन बियॉन्ड द एक्सपेक्टेशन, ये चीजें जो हम एक सोच रहे हैं कि आज एआई पूरी दुनिया को लीड करने वाला है, जो कि बिल्कुल सही है। जहां पे हम एआई को डायरेक्शन दे सकते हैं कि हमें ये काम करने में आसानी हो। और एआई की खास बात क्या है? एआई की खास बात यह है कि अपने आप को खुद डेवलप करती है, अपने आप को खुद अपग्रेड करती है। आप चैट जीपीटी पे जाएं और बोलें जाकर के कि यहाँ पे आप सबसे दुनिया का सबसे बड़ा इंसान आप जनरेट करके दीजिए, नो डाउट वो जनरेट करके देंगे। एक प्रोडक्ट है एक्निएटर, आई थिंक आपने नाम सुना होगा। तो एक्निएटर क्या होता है, वो लोगों को ढूंढता है। वो पूछेगा कि आप किसको ढूंढ रहे हो, तो आपको बताना नहीं, आपको माइंड में रखना है। एक्निएटर आप सर्च करना जाकर के, ओके, एक्निएटर पे आप सर्च करना जाकर के, आपके माइंड में एक पिक है कि भाई मुझे इस सेलिब्रिटी को, या फिर कोई छोटा मोटा ही सेलिब्रिटी क्यों ना हो, सपोज कि कोई यूट्यूबर ही क्यों ना हो, उसको आप ढूंढो। आप Ash mufareh सर को भी ढूंढ सकते हो उस पर, ठीक है। तो आपने अकिनेटर पे सर्च किया कि भाई वहां पे सवाल पूछेगा आपसे कि आप इसको, आपका जो आप जिसको ढूंढ रहे हो आपका वो यूट्यूबर है, बोलोगे नहीं भाई वो यूट्यूबर नहीं है, वो एक्टर है, नहीं है, वो बिजनेसमैन है, यस ओके, पॉलिटिशियन है। तो इस तरीके से वो आपके इमेजिनेशन को एक तस्वीर तस्वीर में बदल देता है। The power of AI, artificial intelligence आपके अंदर क्या चल रहा है वो सब जानता है। हम आने वाले समय के अंदर हम कौन से जीवन में क्या एक्टिविटी करने वाले हैं, आज जो हम डायरेक्शन एआई को देते हैं वो हमें देगा कि हम इतना कैलोरीज आज बर्न कर चुके हैं, हमें ये जंक फूड नहीं खाना चाहिए, हम कितना ज्यादा दौड़ना चाहिए, हमारे अंदर कौन सी बीमारी पनप रही है, ये सब सिर्फ किस तरीके से, सिर्फ एआई के जरिए उन सब चीजों को। आज जापानीज लोग क्यों इतना ज्यादा एडवांस हो गए पता है आपने? आज जापानीज लोगों की उम्र को आप देखिए, जापानीज लोग 90 के हो जाते हैं, ठीक है। हमारे यहाँ 90 के जो होते हैं ना वो बेड पे लग जाते हैं, अभी तक तो लगने की उम्मीद ही नहीं है, मतलब अभी तो 60 के अंदर ही काम हो जाता है। खैर ऐसा बोला नहीं चाहिए मुझे, लेकिन एक्चुअली फैक्ट है। आप जापानीज लोगों को देखिए, वो लोग किस तरीके से टेक्नोलॉजी के जरिए अपने आप को किस तरीके से जवान दिखाते हैं। उनके जो जो चीजें हैं ना, उनको पता है कि टेक्नोलॉजी को यूज करके हम किस तरह से स्वस्थ रह सकते हैं। ये हर एक फील्ड में काम आने वाला है, ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ ONPASSIve में ही काम आने वाला है। ONPASSIve तो एक जरिया है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी का, एआई एक टेक्नोलॉजी है, ONPASSIve अलग है। ONPASSIve तो उस पर वर्क कर रहा है, ना कि सिर्फ ONPASSIve टेक्नोलॉजी को, एआई टेक्नोलॉजी को ला रहा। ये ONPASSIve a.i technology को अपने प्रोडक्ट के जरिए बढ़ावा दे रहा है। जैसे open AI product, open AI के जो प्रोडक्ट्स हैं, चाहे सोरा हो, चाहे चैट जीपीटी हो, चाहे अदर प्लेटफॉर्म हो, चाहे अकिनेटर हो, तो जब ये बढ़ावा देंगे, और यकीनन मैंने जितने भी एआई के प्रोडक्ट अभी तक मार्केट में देखे हैं जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में जिनका 90% या 60% तक यूज हुआ है, वो अभी तक वायरल ही हुए हैं। और अभी तक इस ओ कनेक्ट में, इस ओ कनेक्ट में एआई, आप सपोज करें कि यहां पे एक एआई फीचर आता है ओ कनेक्ट में, एआई का ऑटो जनरेटेड बैकग्राउंड, इमेजिन करो यहां पे ऑटो जनरेटेड बैकग्राउंड की मैं वहां पे लिखता हूं, टाइप करता हूं कि एक ऐसी पिक्चर बनाओ जिसके पीछे एक हेलीकॉप्टर हो, तो देन वो तुरंत बना के दे देगा। ये एआई का टेक, ये टेक्नोलॉजी का पूरा दौर चल रहा है और ये एक्चुअल में हो सकता है कि ये फीचर आए भी। या फिर एआई म्यूजिक, जैसे सपोज करें कि यहाँ पे म्यूजिक है, बहुत सारी चीजें म्यूजिक हम जो ऐड की हुई हैं, और यहाँ पे फीचर आता है कि हम कोई भी म्यूजिक को ऐड कर सकते हैं या फिर खुद अपना ही म्यूजिक बना सकते हैं। एआई, ऐसी एआई वेबसाइट्स हैं जहां पे आप कुछ ऐसे वर्ड लिखो, अपने नाम से भी आप गाना बना सकते हो, मैंने बनाया हुआ है। तो ये सब टेक्नोलॉजी का पार्ट है, जहां पे टेक्नोलॉजी या एआई इन्वॉल्व हो गया तो एआई क्या करता है, वो चीजों को जनरेट करता है, ना कि ढूंढता है। अभी गूगल क्या है, गूगल सर्च इंजन है। हम क्या करते हैं, गूगल पे कोई सर्च करते हैं, देन वो आर्टिकल अगर मौजूद है, ये कोई एआई का यहाँ पे यूज हुआ ही नहीं। अगर आर्टिकल मौजूद है तो जाकर के सर्च में आएगा, अगर नहीं मौजूद है तो सर्च में नहीं आएगा। लेकिन एआई क्या करता है, जो चैट जीपीटी, जो सोरा जैसी वेबसाइट्स हैं, वो जनरेट करता है सिस्टम को, वो जनरेट करता है। अभी आ, मैं चाहूं तो अगर ये फीचर्स, ये क्या हो रहा है, हेलो, कौन है भाई, हेलो, मेरी आवाज आ रही है सफीर भाई?
जी सर आ रही आ रही आ रही है सर।
ओके ओके ओके। तो एक्चुअल में ओके ओके तो एक्चुअल में क्या होता है कि एआई जो है ना, वो एआई जो एक्चुअल में है वो जनरेट करता है, चाहे पिक्चर्स हो, चाहे इमेजेस हो, चाहे कोई भी चीज हो, वो सिचुएशन को देखता है। और आज यहां पे जो हमारा न्यू ओ कनेक्ट आने वाला है, उसमें एआई फीचर्स होंगे, तो my dear friends, यहां पे किसी भी चीज को लेकर के किसी भी फाउंडिंग मेंबर्स को या ऑनपेसियंस को ये बोलने की जरूरत है ही नहीं इसमें कि यहां पे किस तरीके से उसको मार्केट में प्रेजेंट किया जाना है। ऑटोमेटिक, यहां पे ऑटोमेटिक वो चीजें वायरल होने वाली हैं। Because क्योंकि अगर देखा जाए तो आज की डेट में, जो आज जो भी डेट चल रही है, आज की तारीख, अभी तक किसी भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टूल में एआई का यूज नहीं किया गया है। Am I right or wrong? तो जब आप मार्केट में, ये लिखित बात है जो बिजनेसमैन बड़े-बड़े हैं उन्होंने लिखी हुई है, आप एक बुक पढ़ें the business mind, उसमें लिखी हुई है और बहुत बड़े बिजनेसमैन की उनकी, उनकी बुक है ये, कि जब आप मार्केट में लोगों से, जो बहुत सारे कंपटीटर आपके हैं, बहुत सारे कंपटीटर, इतने कंपटीटर हैं कि आप इमेजिन नहीं कर सकते, आप लोगों से बेहतर प्रोडक्ट आप अगर चीप रेट में यानी कि सस्ते में आप बेचते हो तो डेफिनेटली आपका प्रोडक्ट बिकता ही बिकता है, वो एक ब्रांड बनता है, भले ही वो न्यू क्यों ना हो। तो हमें इसकी तो कोई चीजें नहीं है। हमारा, अ, प्रोडक्ट ONPASSIVE का जो o connect है उसका बिल्कुल सस्ता है and then user friendly, AI का यूज है, फीचर्स ज्यादा है, तो then गोन वायरल, चीजें क्या होंगी, वायरल हो जाएंगी। अभी एक एआई सॉफ्टवेयर है, आ, उसका नाम मुझे याद नहीं, अडोब शायद, I think Adobe नाम है उसका, जो कि वो एक्चुअल में एआई के वीडियोस को जनरेट करता है। सपोज करें कि, और विद वॉइस, विद वॉइस यहां तक एआई पहुंच चुका है। अब विद वॉइस, साथ में वॉइस होगी एंड then मैं बैठा हुआ हूं, सपोज करें कि मैं बैठा हुआ हूं, ठीक है, एंड मैं बैठा हुआ हूं एंड आप जानते भी हैं कि मुझे किस पे स्पीच देनी है, वहां पे मैंने चीजें डाल दी कि ओके ये चीजें मुझे देनी है, आप स्पीच देनी है, ठीक है, ओके डाल के मैंने सेव कर दिया। Then जब भी इस वेबिनार को मैं क्लिक करूंगा तो वो चीजें सामने आ जाएंगी, ओके, कि अब लगेगा कि ये तो मोहम्मद कैफ ही बोल रहा है, लेकिन एक्चुअल में वो एक अवतार होगा और सेम वॉइस के साथ में, सेम फ्लो के साथ में, सेम मोटिवेशन के साथ में वो ऑटो जनरेट करेगा, रीजनरेट करेगा। सबसे पहले उसको एक क्लिप देनी पड़ती है कि भाई आप ये क्लिप लो एंड then दो मिनट की, then इस फ्लो के साथ में आपको बोलना है, और वो मिक्स करके बोलेगा। सपोज करें कि कोई English mix and Hindi mix and Urdu and plus Sanskrit, वो मिक्स करके बोल रहा है, तो then वो भी मिक्स करके बोलेगा, तो लगेगा ही नहीं कि सामने वाला बंदा रियल है या फेक है। इस तरीके से भी आप कर सकते हो। तो ये एक एक्चुअल चीज है जहां पे एआई का पूरी तरह से इस्तेमाल किया जा रहा है।
और लोग उसको यूज कर रहे हैं। जितनी भी अमूमन वेबसाइट्स आज एआई पे आधारित है, भले ही वहां पे 40% यूज किया गया हो, आज लोग उसको यूज कर रहे हैं, वो लाखों डॉलर मंथली कमा रही हैं। छोटी से छोटी वेबसाइट एआई की, अडोब जैसी website millions of dollar per day generate कर रही है, millions of dollar. Open AI कितनी बड़ी वेबसाइट बन चुकी है। तो ये सब चीजें एक्चुअल में हमारे लिए बहुत बड़ी चीजें हैं। हम शायद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी को जिस लेवल पे आज यहां पे देख रहे हैं कि आज हमने o connect को यहां पे इस लेवल पे देखा है कि यहां पे ठीक है कोई बात नहीं है, अ, मीटिंग चालू की, देन यहां पे प्रेजेंट करना स्टार्ट कर दिया, लेकिन बहुत सारी चीजें हैं अपग्रेड होकर के o connect हमारे सामने आने वाला है। लोगों के लिए ये जरूरी नहीं मजबूरी बनने वाला है और ये हो के रहेगा। मिस्टर सीईओ ऐसे ही नहीं बोल देंगे आकर के it's a hundred percent done deal, ये है एक्चुअल में, और ये बिल्कुल काम भी इस पे हो रहा है। और जब यहां पे जब काम हो रहा है एक्चुअल में, तो हमें ये सोचना चाहिए कि ये जब पूरी तरह से जब इसमें एआई फीचर्स आएंगे तब o connect किस तरीके से दिखने वाला है, तब o connect किस तरीके से यहां पे होने वाला है। बात सिर्फ o connect की नहीं है, बात यहां पे सारी ONPASSIve की है। जितने भी सारे प्रोडक्ट्स आने वाले हैं, जितने भी सारे प्रोडक्ट्स, सब में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी का यूज होगा। अब ये बीएन स्पोर्ट्स पे जब पिछली साल एड चली थी हमारी 2006 में, फिर फीफा है, तो उसमें क्या था कि वहां पे लिखा गया था जब एड चल रही थी कि OnPassive the future of internet, OnPassive the future of internet means कि एक्चुअल में ये है और ये इंटरनेट का फ्यूचर है, ये फ्यूचर में लोग उसको यूज करने वाले हैं। अभी जिस पार्ट की हम बात करते हैं, एआई की बात करते हैं, वो पार्ट तो अभी शुरू हुआ ही नहीं। जिस हम डेटा सेंटर की बात करते हैं, पूरा हम इंटरनेट जगत को पूरा हिलाने की बात करते हैं, जहां पे सुनामी की बात होती है, वो तो पार्ट हुआ ही नहीं, ट्रैफिक का पार्ट हुआ ही नहीं, और सारे प्रोडक्ट आए नहीं, फिजिकल प्रोडक्ट्स आए नहीं। तो ये एक्चुअल ONPASSIve है, जहां पे डेटा सेंटर्स, डोमेन नेम्स, पूरी दुनिया को डोमेन्स प्रोवाइड किए जाएंगे। आपकी एक, एक अलग वेबसाइट बनेगी। सपोज करें कि यहाँ पे, अ, जमशेद भाई हैं, इनके नाम से एक अलग वेबसाइट बनेगी, W W dot Jamshed dot com या फिर डॉट ए आई डॉट इन, कुछ भी डोमेन ले सकते हैं ये, उसका भी एक अलग चार्ज होगा। ये अपनी वेबसाइट पे कितना भी ट्रैफिक ला सकते हैं, क्योंकि जिसके पास जनता है उसके पास ट्रैफिक है, ट्रैफिक मीन्स जनता।
ये कुछ भी जाकर के वहां पे सेल कर सकते हैं, बेच सकते हैं, एंड then ये चाहे तो अपना ओ कनेक्ट की भी वहां पे मार्केटिंग कर सकते हैं। ये एक अलग लेवल की चीजें होने वाली हैं। जब आप यहां पे तीन साल, चार साल, पांच साल जब पेशेंस के साथ में आप लगे हुए हो, नो डाउट कि आप बहुत मेहनत की हो, मुझे पता है, हमने भी मेहनत की है, हम सबने मेहनत की है, सीईओ ने मेहनत की है, हर एक स्टाफ ने मेहनत की है, सबने मेहनत की है, अलग अलग लेवल की मेहनत की। कोई वेबिनार कंडक्ट कर रहा है, कोई यूट्यूब पर वीडियोस बना रहा है, कोई अलग अलग लेवल पे हर एक इंसान अपने अपने लेवल से ONPASSIve को प्रमोट कर रहा है। ऐसे ही नहीं मिस्टर सीईओ आकर के यहाँ पे आप बोल देते हैं आकर के कि जीरो विल बी हीरो। आप जीरो हो, डजंट मैटर, आपके नीचे क्या है डजंट मैटर, आपके नीचे बहुत सारे लोगों को कोई दिक्कत नहीं है। हम सबको यहाँ पे हीरो मानते हैं, क्योंकि वो चीजें एक्चुअल में जो माइंडसेट हमारा है, बहुत सारे लोगों को लगता है कि चौदह लाख लोगों को अगर इतना टर्नओवर हुआ तो हम इतना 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 पैसा आएगा, जबकि ऐसा नहीं। ONPASSIve इससे बहुत अलग है, ONPASSIve इससे बहुत अलग है। जहां पे सारे के सारे प्रोडक्ट ONPASSIve के आने वाले हैं, तो हमारी लाइफ स्टाइल क्या होने वाली है, फाउंडिंग मेंबर्स की लाइफ स्टाइल क्या होने वाली है, जहां पे डेटा सेंटर्स, जहां पे ओ डोमेन, जहां पे ट्रैफिक, मिलियंस ऑफ में ट्रैफिक, लाखों करोड़ों में ट्रैफिक, ONPASSIve के अलग अलग देशों में मार्केटिंग। तो हर एक काम हर समय पे होता है, तो वो काम का एक अलग समय होता है। तो वही तो मैं शुरुआत में बोला कि एक्चुअल में जो आज प्लानिंग हो रही है वो हमें नहीं पता कि क्या हो रही है। हो सकता है कि कुछ मार्केटिंग की प्लानिंग हो रही हो, हो सकता है कि कुछ न्यू रिलीज की प्लानिंग हो रही हो, हो सकता है कि ट्रैफिक की प्लानिंग हो रही हो। बहुत सारी प्लानिंग्स हैं ONPASSIve की, क्योंकि ONPASSIve कोई आज की आज नहीं कि आज ठीक हो कोई बात नहीं आज चला ले रहे हैं, नहीं ऐसा नहीं है, आज चल रही तो चलने दो उसको, ऐसा नहीं है। मिस्टर सीईओ आज भी बहुत सारी चीजें करते हैं, वो आप उनको सर्च करें कि मिस्टर सीईओ यानी कि मिस्टर Ash mufareh सर, वो किस तरीके से इंटरनेट को उन्होंने समझा, और वो आज से नहीं बल्कि बीस पच्चीस सालों से इंटरनेट से पैसा कमा रहे हैं। जब इतना एक्सपीरियंस वाला सीईओ हमारे पास है और आज भी वो, आज भी लाखों डॉलर वो इंटरनेट से कमाते हैं, लाखों डॉलर इंटरनेट से कमाते हैं। आप उनकी आप पर्सनल वेबसाइट पे जाए, जो उनकी खुद की वेबसाइट है Ash mufareh सर की, उनकी वेबसाइट पे जाएं एंड then उनका पूरा बायोडाटा पढ़े जाकर के कि उनको पच्चीस, चौबीस पच्चीस सालों का जो एक्सपीरियंस है वो कहाँ जाएगा। अभी तो मार्केटिंग के वो की मार्केट के एक्चुअल में किंग है,
उनका रेशियो क्या क्या है पता है आपने? हम चाहते हैं कि हमारे हमारे टीवी में ऐड दिखे, हम चाहते हैं कि हमारे मोबाइल में ऐड दिखे, हम चा लेकिन एक्चुअल में वो किस एक झटके से ट्रैफिक लाना चाहते हैं वो शायद हम नहीं सोच रहे हैं। उन्हें पता है कि यहां पे ऐड करने का कितना बेनिफिट मिलने वाला है, ब्रांडिंग किस तरह होती है और मार्केटिंग किस तरह होती है। ब्रांडिंग और मार्केटिंग में फर्क होता है। अभी तक जो कि हमने ब्रांडिंग की है एक्चुअल में, अगर बीएन स्पोर्ट्स की बात की जाए तो वो एक्चुअल कोई मार्केटिंग नहीं थी हमारे लिए, क्योंकि हमारे पास में कुछ ऐसा पुख्ता प्रोडक्ट उस टाइम पे था ही नहीं, तो मार्केटिंग कहां से होगी? मार्केटिंग उसको बोलते हैं जो एक्चुअल पर्टिकुलर ऑडियंस को टारगेट किया जाता है। जैसे मैं आपको कर रहा हूं कि मैं जो बोल रहा हूं वो आप सुन रहे हो और आप सुन रहे हो, सुनते जा रहे हो। ये क्या है? टारगेट करना फाउंडर्स को या फिर किसी भी लोगों को। लेकिन एक वो है कि जहां पे मैंने वीडियो बना दिया, यूट्यूब पे छोड़ दिया, देन वो कोई भी देख ले, वो क्या है? वो एक ब्रांडिंग है। ब्रांडिंग से लोग जानते हैं और मार्केटिंग से लोग आपको पकड़ते हैं, आपको यूज करते हैं। सपोज कि कोई प्रोडक्ट आपने मार्केट में दिया और आपकी पर्टिकुलर एक ऑडियंस को आपने टारगेट किया, तो वहां से आपको कुछ ना कुछ मिलने वाला है, बेनिफिट मिलने वाला है। और आपको ऐसे ही छोड़ दिया उस प्रोडक्ट को देख, तो कहीं ना कहीं उसकी मार्केटिंग आपने पर्टिकुलर एक टारगेट करके नहीं की, तो डेफिनेटली वहां से आपको परिणाम तो मिलेंगे लेकिन उतने अच्छे नहीं मिलेंगे। तो मिस्टर सीईओ मार्केटिंग क्या है, ब्रांडिंग क्या है और एक्चुअल टारगेट ऑडियंस किस तरीके को हमको टारगेट करना है वो समझते हैं, और वो चीजें होने वाली हैं। ONPASSIve के सीईओ, एक बार इनकी प्रोफाइल पे जाकर आप चेक करें कि किस तरीके से इन्होंने, इनका रेशियो क्या है मार्केट में और किस तरीके से इन्होंने पर्टिकुलर एक ऑडियंस को टारगेट करके इनका 90% का रेशियो है, 90% का रेशियो। क्या आप अगर एक लाख लोगों को टारगेट करते हो, ये बहुत बड़ी चीज है, मतलब ये एक्चुअल में बहुत बड़ी चीज है, समझने वाली है कि जब आप एक लाख लोगों को टारगेट करते हो उसमें से 90,000 लोग आपके साथ में रहते हैं, ये बहुत बड़ी चीज है। <coughs> अगर इतने बड़े किंग ना होते तो आज हम पांच साल से बिना पैसों के काम कर पाते। अगर इतने बड़े किंग ना होते तो पिछले पांच सालों से जो भी फाउंडिंग मेंबर्स भले ही गलत बोलने के बावजूद भी क्यों टिके हुए हैं, क्योंकि उन्हें उम्मीद है। The power of marketing strategy, branding.
सामने वालों को लग, हम अपना मार्केट में तभी प्रोडक्ट बेच पाएंगे जब सामने वालों को लगेगा कि ये प्रोडक्ट आप सभी लोगों के लिए फायदेमंद है। आप उस दुकान पे कभी सौदा नहीं लेने जाते, उस दुकान पे कभी भी वो चीजें नहीं लेने जाते हैं कि अगर वहां पे आप दो रुपए महंगी ले रहे हो, लगती हैं आपको। आप उसी दुकान पे जाओगे जहां पे दो रुपए सस्ता सामान मिलता हो, बेहतर क्वालिटी का। तो मार्केट एक्चुअल में क्या है, मार्केट किस तरफ जा रहा है, मार्केट एआई को यूज करना चाहता है। तो हमारे लिए वो जो सुनामी की बात मिस्टर माइकल या फिर कोई करता है तो वो गलत नहीं है, लेकिन बशर्ते ये बात है कि एक्चुअल टाइम की, यहां पे टाइम बहुत मैटर करता है, वक्त बहुत मैटर करता है। जो भी चीजें यहां पे हो रही हैं वो टाइम के अकॉर्डिंग हो रही है कि भाई एक समय होना चाहिए उस चीज का, और जब भी सही समय होता है तो मिस्टर सीईओ उस चीज को प्रेजेंट करते हैं, सामने लाते हैं उस चीज को। आज जो भी हो, नो डाउट कि तमाम सारे फाउंडिंग मेंबर्स हैं जो कि अलग-अलग लेवल का एक काम कर रहे हैं और शायद वो एक अलग-अलग लेवल का चीजों को समझते हैं ONPASSIVE को। ONPASSIVE से उनकी उम्मीदें जब लॉन्च नहीं हुई थी तब तो बहुत ज्यादा थी, लेकिन जब o connect को कमर्शियल किया गया वन सितंबर के बाद, दिन आज का दिन है, तो वो चीजें धीरे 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 लो होता चला गया। जबकि हमें तो इस बात की खुशी होनी चाहिए कि इन छह महीनों के अंदर हमने इतनी सारी पार्टनरशिप्स की हैं। हम एक रीजन के रीजन के आधार पे हमें कारण हमारा है कि हम आगे बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि हम रियल हैं, क्योंकि हमें पता है कि हम ONPASSIVE में रह करके यहां से जो कुछ कर सकते हैं, शायद ऐसी कोई फील्ड आज तक है ही नहीं। हमने, हम अगर होती तो हम वो काम नहीं कर लेते। एक्चुअल चीज है ये, रियल चीज है ये। ONPASSIVE एक वाकई में जब हम इसको सर्च करते हैं तो हमें ये देखने को मिलता है कि ONPASSIVE जब आप इसको जाएं और चैट जीपीटी पे पूछे जा करके कि what is ONPASSIve, देखो मैंने पहले ही बोला है कि वो कोई गूगल से आर्टिकल निकाल के नहीं लाएगा। एआई क्या है, वो खुद में जनरेट करता है चीजें। तो जब एआई भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी ONPASSIVE को जानता है कि ONPASSIVE एक्चुअल में ये है, क्योंकि इसकी चर्चा चारों तरफ है, वो खुद एक आर्टिकल लाएगा कि भाई आप, आप जाएं और आप चैट जीपीटी से पूछे जाकर के कि मुझे ONPASSIVE फाउंडिंग मेंबर्स के लिए एक वीडियो का मटेरियल चाहिए, देन वो प्रोवाइड करेगा जो सर्च रिजल्ट सबसे ज्यादा होंगे।
तो ONPASSIve आज जो हमें दिख रहा है एक्चुअल में उससे कई गुना ज्यादा बड़ा है। और ये तमाम सारे फाउंडिंग मेंबर्स को जानते हैं कि ONPASSIve आज तो हमें जैसा दिख रहा है वैसा नहीं है ये। आज जिस तरीके से हम सोच रहे हैं ONPASSIve के बारे में वैसा नहीं है ये। ONPASSIve इससे कई गुना ज्यादा, थाउजेंड्स ऑफ टाइम बड़ा है ये। मैं तो उसको अगर आ, कई थाउ-, कई हजारों टाइम भी बोल सकता हूं उसको, क्योंकि हम शायद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी में फर्स्ट टाइम इसके बारे में जानते हैं। लेकिन मिस्टर सीईओ जो 20-25 साल से इस सब चीजों को यूज करते आ रहे हैं टेक्नोलॉजी में, उनको पता है कि क्या-क्या चीजें लोगों को नीड है, आवश्यकता है। तो हम शायद उनसे ज्यादा नहीं जानते हैं, क्योंकि लोग जो जानते हैं उनसे आप पूछिए जाकर के, जो IT sector से बिलोंग करते हैं तो उनको पता चलेगा कि एक्चुअल में ONPASSIve क्या है, उनको पता है किस तरीके से आगे बढ़ रहा है। एआई को वायरल होने के लिए किसी चीज की आवश्यकता नहीं है, खुद एआई ही वायरल है, खुद एआई आज की डेट में वायरल है। जिस भी, जिस भी डिजिटल या डिजिटल प्रोडक्ट में या फिजिकल प्रोडक्ट में, रोबोटिक कोई भी चीज हो, यहां पर भी एआई का यूज हुआ है my dear friends, उसको लोगों ने आज तक, पब्लिक ने उसको कहीं ना कहीं समझा है और उसको यूज किया है, उसकी, उसमें भर भर के चीजें वहां पे आई हैं। नो डाउट कि तमाम सारी आज वेबसाइट्स हैं जो एआई पे, एक्नेटर, एक्नेटर जैसी वेबसाइट रातों रात वायरल हुई है। चैट जीपीटी जैसी वेबसाइट जो एआई टेक्नोलॉजी पे वर्क कर रही है, रातों रात वायरल हुई है। ये बहुत बड़ी बात है। तो यही इन सब चीजों को हमें समझना है कि मिस्टर सीईओ किस एडवांस टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, मिस्टर सीईओ किस एआई टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, जहां पे हमारा फ्यूचर पूरा का पूरा सेट है, पूरा का पूरा 100% हमें कोई यहाँ पे हब यहाँ पे है एक्चुअल में, एंड then बैठे हुए हैं, एंड then dollar generate हो रहा है। ये एक्चुअल एआई है जहां पे हमें आने वाले कुछ महीनों के बाद या कुछ सालों के बाद ये दिखने वाला है, आवश्यकता होने वाली है लोगों की। तो इसीलिए ONPASSIve को जो भी फाउंडर 1% भी जानता है, मैं समझता हूं कि आप अगर 1% या मैं 1% जानता हूं, मैं भी 1% शायद 1% से कम ही जानता हूं एआई को या फिर ONPASSIve को, क्योंकि हमें 99% जानने की जरूरत है ही नहीं। हमें मिस्टर सीईओ के साथ में लगने की जरूरत है कि भाई आप जो करोगे डेफिनेटली हम उसके साथ हैं, और जो वो कर रहे हैं वो किसके लिए कर रहे हैं, या फिर जो अपडेट आती है वो किसके लिए देते हैं। वो, वो अपडेट्स उन लोगों के लिए तो नहीं देते जो बाहर में बैठ करके ONPASSIve को देख रहे हैं, वो फाउंडिंग मेंबर्स के लिए होती है। या फिर जो कॉर्पोरेट वेबिनार होते हैं वो किसके लिए होते हैं, वो हम सबके लिए होते हैं। तो इसीलिए ONPASSIVE में हम सभी फाउंडिंग मेंबर्स का, इस टेक्नोलॉजी में हम सभी फाउंडिंग मेंबर्स का ही नहीं बल्कि यहाँ पे जितने भी लोग आने वाले हैं उन सबका फ्यूचर पूरा सिक्योर है। हम एक सेफ हैंड में हैं जहाँ पे मिस्टर सीईओ हमें समझ रहे हैं और हमें मिस्टर सीईओ को समझना चाहिए। जो भी आगे होने वाला है, आगे अब देखते हैं ग्यारह तारीख के बाद क्या होता है, लेकिन जो भी होगा वो बहुत अच्छा ही होगा, हमें पता है। लेकिन जब भी यहां से वो चीजें हमें मिलने वाली हैं वो बेइंतहा मिलने वाली है, शायद हमारी मोर जितनी भी एक्सपेक्टेशन है हमारी उससे ज्यादा मिलने वाली है। तो इसीलिए माय डियर फ्रेंड्स, मैं बहुत ज्यादा बात नहीं करूंगा कि ऑलरेडी मैं लेट हो चुका हूं। एंड आज सोरा की आप वीडियो जरूर देखिएगा जाकर के, सोरा एआई एंड चैट जीपीटी इसके बारे में, और एकेनेटर पे आप किसी भी चीज को आप सर्च करें। और दूसरी बात है कि वहां पे किसी भी इंसान को ही नहीं बल्कि आप किसी चीज को भी सर्च कर सकते हो, वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी। अडोब पे जाएं आप, आप इन टेक्नोलॉजी के दौर में आप चल रहे हो, इस टेक्नोलॉजी को समझ रहे हो, तो वो चीजें हमें सीखना बेहद जरूरी है। ओके, तो जो भी मैंने बोला है आई थिंक उसमें से जो भी आपने समझा है, अगर आप मेरे बोलने में कुछ गलतियां हुई तो मुझे माफ करना। एंड बहुत ज़्यादा देर मैं पहले ही बोल चुका हूँ कि ऑलरेडी लगभग टाइम भी हो गया है, दो घंटे से वेबिनार चल रहा है। तो थैंक यू सो मच आप सभी फाउंडिंग मेंबर्स ऑनपेसिवंस का जो आपने मुझे सुना। Thank you S के सफ़ीर जी, इनवाइट करने के लिए धन्यवाद है। और हमारे जमशेद जी, मनोरमा जी, और जहाँ पे रेखा रानी जी, और जितने भी विकास चक्रवर्ती जी, नीता देवी जी और विजय कुमारी जी और राजा सुब्रा सेन जी, और को होस्ट सतपाल थापा जी और हेमलता कुमारी जी और रोमा दास और तमाम सारे ऑनपेसिवंस का मैं तहे दिल से शुक्रिया करता हूँ, धन्यवाद देता हूँ आप सभी लोगों कि आपने मुझे सुना। Thank you so much, over to you host.